हेलो फ्रेंट्स, मलीना ये 2000 की मुवी आज में आपको एक्स्प्लेन करने वाला हूँ एक छोटा लड़का एक औरत की पैप में पढ़ जाता है इसके बाद क्या होता है, ये आज की मुवी की स्टोरी लाइन है इस मुवी की स्टोरी लाइन तो सिंपल लगती है और बहुत सारी चीज से ये रिविल करती है सोसाइटी किस तरीगे से लोग को देखती है और इस्पेशली औरतों को देखने का सोसाइटी का नजरिया इसकी एक कंप्लीट इनसाइटी मुवी देख कर जाती है मुवी स्टार्ट होती है और मुवी की सेटिंग हमें दिखा ही जाती है मुवी जो है कि इटली के एक शेहर में चल रही है हमारा मेन क्यारेक्टर एक छोटा लड़का रिनेटो हमें दिखता है इनके कंट्री में वार का इलान हो चुका है पर आज उसे बाइसिकल मिली है तो बहुत खुश है बाइसिकल लेकर ये बड़े वच्चों के पास चला जाता है इन बड़े लड़कों का एक exclusive गैंग है जिसने रिनेटो को भी शामिल होना है इसी वज़े से इसने cycle by किया है क्योंकि इन सब के पास cycle है रिने तो जब cycle लेकर आता है तो इसके वो friends बन चाते है ये बात ही कर रहे होते हैं तब भी वहाँ से मलीना आती है ये सब लड़के बैट जाते हैं और मलीना को देखने लग जाते है रेने तो मलीना को पहली वार देखता है तब ही उसे प्यार हो जाता है मलीना एक बहुत ब्यूटिफुल वारत होती है और सब लोग इसके पीछे होती है जब मलीना इनसे पास हो जाती है तो अलग कॉर्नर पर आ जाते है और फिर से उसे देखते है य가는 करते शेहर तक वो पोशते है मलीना इन सब के एक टीचर की लट्खी होती है ये टीचर डेफ होता है तो मलीना को लेकर इन से वो बहुत मजाग करते है ये सब लट्खे समुन्दर के पास बेटकर अपने आपको मेजर गरे होती है इसमें से एक लड़का ब्रैक करता हूँ कहता है या लड़का कहता है कि मलीना ने मुझे एक बार सिगरेट लाने के लिए बोला था जब वह वहा गया तो उसने अपना रोब नीचे किरा दिया मैंने उसे पुरा नेकट देखा है इसी तरीकी की स्टोरिस सब लोग मलीना के बारे में बनाता है तो फिर इमेजिन करता है कि वो भी मलीना की घर के सामने है और मलीना ने उसे सिगरेट लाने के लिए बुलवाया है उसके फ्रेंड ने जो स्टोरी कही थी यही story अपने mind में हो recreate करता है अब रेने तो को लगता है कि हो बड़ा हो चुका है हाप pants पहनना उसे जरा गलत लगता है तो अपनी फादर की pants लेता है और उसे alter करवा कर लाता है जब उसके फादर को पता चलता है तो बहुत ही जीट जाते है यसे कुट्टे जैसा मारते हैं यह अपने फादर को कहता है कि मुझे शरम आती है उसके फादर और वो फिर डिल बनाते है उसके वक्त इटिली में मुसुलिनी का राश्ता इसके फादर कहते है कि जिस दिन मुसुलिनी मर जाएगा उस दिन में तुम पैंट दिलवाँगा रनी तो भी इसके लिए मान जाता है रनी तो रात में जाकर मलीना के घर में एक होल बना कर देखता है कि उसके घर में जल क्या रहा है मलीना अपने घर में अकेली होती है उसका हस्बन वार में चला गया होता है रनी तो जब बारबर शॉप में जाता है तो मलीना के बारे में सब कुछ लोग बात कर रहे होते हैं कहते हैं कि मलीना का कोई न कोई तो होगा जो उससे हल्प करता होगा उसका हस्बन बाहर चला गया है तो उसका किसी के साथ अफेर है सिर्फ रुबंस फैलाने का काम सब लोग करते है मलीना बहुत अकेली होती है अपने हस्बन का लेटर पढ़ती है उसे बहुत बुरा लगता है रने तो अब उस पर हमेशा स्पाय करने लग जाता है और सब कुछ देखता है वो फिर से रात में होल से मलीना के घर में देखता है मलीना म्यूजिक सुनकर डांस कर रही हünden है यह शहर में जाकर सिर्फ धुन से शौपर को बता रहा होता है कि उसे एक गाना चाहिए शौपर भी जरब परिशान हो जाता है वो उसे बोल के लिए कहता है रहने तो को बोले आद आते हैं और यह CD वो बाई कर लेता है रात में यही CD लगा कर वो सुनता है इसके पास एक छोटी सी भूख होती है जिसमें nude paintings होती है इसमें भी वो मलीना को ही देखता है मलीना को देखकर imagine करता है कि वो उसके पास आ चुकी है वो उसके room में ही है और अपने आपको please करने लग जाता है समुन्दर के पास आकर मलीना को एक later लिखता है उसमें लिख रहा होता है कि मुझे पता है कि तुम्हारे life में मेरे सिवा कोई भी नहीं है जो भी लोग कहते हैं यह सब कुछ गलत है इसका कुछ भी courage नहीं होता और later fake देता है मलीना का अब वो पीच्छा करते करते है शहर में भी आ जाता है शहर में हम देखते है तो सब लोग मलीना को देख रहे होते है जवान भुठे सब लोग रने तो फिर मलीना का पीछा करते-करते एक घर तक आ जाता है इस घर में उपर के खिड़की से मलीना के लिए कुई चावी फेकता है और मलीना अंदर चली जाती है जैसे लोग कहते ही है वैसे रने तो को लगता है कि इसका इस आदमी के साथ अफेश जल रहा है अब रनेतों को लगता है कि उसके साथ धोका हुआ है वो ठेटर में बैठा हुआ दिखता है वो ठेटर में जो फिल्म जलती है इसमें भी उसे अपना ही सीन दिखता है इसमें मलीना को कंफरेंट कर रहा है कि क्यूँ उसने उसे दगा दिया यह heart broke हो जाता है इसे और भी curiosity है कि मलीना किसके साथ है तो फिर से उसका पीछा करता है यह घर second floor पर होता है तो जड़ कर second floor पर आ जाता है जब जड़ कर उपर आ जाता है तो वे मलीना के फादर का घर होता है इससे फिर से अच्छा लगने लग जाता है रने तो फिर से दिन राद सिर्फ मलीना को इमेजिन करता है फैंटेसिस बनाता है और अपने आपको प्लीज करता रहता है उसके बेड़ की आवाज आती है तो उसके फादर उसे बहुत डागते है पर फिर भी मानने वाला नहीं होता नेक सिर्फ में हम देखते हैं कि रने तो अपने फ्रेंड्स के साथ होता है उसके फ्रेंड्स बात कह रहे होते हैं कि मलीना का हस्बन वार में शहीद हो गया मलीना उसके फादर की घर पर होती है यहाँ भी रने तो आ जाता है उसे बाहर से ही देखता है पर वो इमेजिन करता है कि वो अंदर चला गया है जाकर कह रहा है कि हमेशा मैं तुमारा खैल रहूँ सिर्म मुझे थोड़े से साल दो पड़ा होने में इसके बाद उसे किस कर रहा है यह सब इमेजिन करकर वहाँ से चला जाता है अब रने तो जहाँ भी जाता है तो सब लोग मलीना के बारे में बात कर रहे होते हैं मलीना का किसके साथ अफेर है इसके वो थेरिस बनाते हैं रने तो कोई अच्छा नहीं लगता ये लोग जब रनेतों को दूद लाने के लिए कहते है तो इसमें वो थूख देता है मलीना के खिलाफ कोई जाए ये उसे अच्छा नहीं लगता रनेतों फिर जज आता है जज में वो डारेक्ली गौड से बात नहीं कर सकता क्योंकि वो उसे अपनी एच्छ का नहीं लगता वो एक अपोस्टल से अपनी सब बात कहता है वो कहता है कि हम एक डील करते है मलीना को तुम सही से रखना और मैं हमेशा तुमारे केंडल चलाता रहूंगा रने तो एक दिन जब मलीना पर नज़र रख रहा होता है तो वो अपने कपड़े निकाल रही होती है तो उसका बलाउज वो बाहर ही रख देती है रने तो जाकर ये बलाउज लेकर आता है ये फेस से रात में मलीना को इमेजिन करता है और ये ब्लाउज अपने फेस पर लग कर रात में सो जाता है अगले दिन इसके फादर ही देखते है घर में बहुत ही तमाश है खड़ा हो जाता है इसकी मदर रोने लग जाती है इसके फादर इसे मारने लग जाते है ये ब्लाउज इसकी मदर जला देती है सब लोग अब डिस्टब हो जाते है इसके फादर इसका रूम बन कर देते है रने तो बाहर नहीं जा सकता तो खाना भी ना छोड़ देता है यह बिमार पढ़ जाता है तो डॉक्टर को बुलवाया जाता है डॉक्टर कहते है इसे बाहर जाना चाहिए फिर से इसका रूटिन स्टार्ट हो जाता है एक दिन मलीना के फादर को एक लिटर मिलता है उसमें लिखा होता है कि मलीना सब गाओ के साथ सो रही है मलीना के फादर को बहुत ही बुरा लगता है और वहाँ से वो चले जाते है रनेतो का फ्रेंड मलीना के बारे में बुरी बात ही कर रहा होता है तो रनेतो और उसका फाइट हो जाता है अब रनेतो फिर से मलीना के घर में जाग कर देख रहा होता है रात में वह देखता है तो वहाँ एक आर्मी ओफिसर आ चुका है यहार अनेतों को पता चलता है कि इन दोनों में relationship है जब officer मलीना की घर से बाहर निकलता है तु उसे एक doctor देखता है यह doctor उसके पास जाकर कहता है कि मलीना एनी fiance है तुम कैसे उसके घर से बाहर निकल सकते हो इन दोनों में fight हो जाती है तब ही डॉक्टर की वाइब भी वहा आ जाती है डॉक्टर की वाइब इसका पीछाई कर रहे थी क्योंकि इसे पता था कि इसका कही ना कही चक्कर चल रहा है यहाँ और भी लोग आ जाते है और एक बड़ा एशू बन जाता है सब को लगता है कि मलीना ने डॉक्टर के साथ यानि एक मैरिट आदमी के साथ सम्मन्द बनाया है इसे वज़े से इसे जेल भी हो सकती है मलीना अब एक लीगल टरबल में है तो एक एड़ोकेट के पास आती है जब इसका कोट चलता है तो डॉक्टर केता है कि मेरी फियान से है मलीना से सवाल पूछा जाते है मलीना केती है ये डॉक्टर सिर्फ मेरे घर पर एक बार ही आया था और वो भी मेडिसिन डेनी के लिए हम दोनों में कुछ भी सम्मन नहीं है ये डॉक्टर वो कितना स्टर्ड है यही दिखाने के लिए मलीना का और उसका relationship है यह बता रहा था actual में ऐसा कुछ भी नहीं था मलीना से जब army officer के बारे में पूछा जाता है तो कहती ही कि यह मेरा personal mentor है इसे जानने का हग किसी को भी नहीं है scandal की वज़े से उस army officer की बदली हो जाती है अब रात में हम देखते हैं कि मलीना के घर पर lawyer आया हुआ है यह उसे touch करने कोशश करता है तो मलीना उसे पैसे देती है वो कहती है कि इससे जादा में तुम्हें कुछ भी नहीं दे सकती lawyer केता है कि मेरी face तो इससे बहुत ही जाता है वो मलीना को जगड लेता है और उसके साथ intimate हो जाता है यह सब रने तो देख रहता है मलीना भी कुछ करने पाती अब थोड़ा डाइम गुजर जाता है और रने तो को बहुत ही depressing लगता है इस doctor को सब लोग loser समझते है कोई भी लड़की इसके पास ने जाती क्योंकि वो sting करता है यह middle age है फिर भी अपनी मदर के साथ ही रहता है रने तो उस दिन के बाद मलीना के घर पर नज़र लखने के लिए नहीं गया है मलीना अब इस lawyer से शादी करने वाली है रने तो कोई सुनकर बहुत ही बुरा लगता है और मलीना को लेटर लिखता है कि उसके साथ तुम कैसे पूरी जिन्दकी वीता सकती हो उसकी teacher उसके पास आती है और यही सवाल वो अपनी teacher से भी पोछ लेता है उसे लगता है कि वो मलीना ही है यह यहाँ बहुत मार खाता है रने तो अब डॉक्टर पर नज़र रख रहा है डॉक्टर जब अपनी मदर को कहता है कि वो मलीना से शादी करने वाला है तो उसकी मदर उसे बहुत मारती है सबने अफ़वा बनाई है कि मलीना सब लोग के साथ सोती है इसी वज़े से उसकी मदरों से बहुत मारती है अब मुवी में मुसुलीनी मर चुका है तो रेने तो नहीं पैंड मिल जाती है मलीना लॉयर से शादी नहीं करना जाती तो उसे वो मना कर देती है इसके बाद मलीना की financial situation बहुत ही खराब हो जाती है मलीना को उसके husband के भी pension अब मिल ले रही तो उसके खाने पीने का भी बहुत बड़ा problem हो जाता है उसके बहुत बदनामी हो गई है तो अगर उसके पास specific होते है तब भी उसे कोई सबजिया वागिरा नहीं देता मलीना एक दूसरे आदमे से मिलती है और उसे ब्रेट लेती है इसके बदले में के भी इसके साथ intimate होना चाता है अब नेकसिन में हम देखते है कि इनके शहर के उपर से plane कुजरते है और बहुत बड़े bombs इन पर डाल देते है इसमें मलीना के father मर जाते है इस funeral पर सब लोग उसे कहते है कि उसका सहारा बन सकते है पर इन सब को सिर्फ इसके साथ intimate ही होना होता है रात में मलीना के पास खाना देने के लिए कादमी आता है ये फिर से उस पर जबग पड़ता है इस बार मलीना रेजिस नहीं करती अब नेकसिन में हमें दिखता है कि मलीना ने पुरा makeover कर लिया है मलीना पैसे कमा सके इसलिए prostitution में चली जाती है ये सब देखकर रानितों को बहुत ही बुरा लगता है ये depressed हो जाता है कुछ भी खाना पिना नहीं कर रहा होता सब को लगता है कि भूद ने इसे पचाड लिया है इस पर सब treatment होती है जर्ज में भी इसे लेकर जाया जाता है पर ये सब कुछ काम नहीं करता रनितों के फादर समझ आते हैं कि इसकी बिमारी अलग ही है इसे directly वो red light area में एक prostitute के पास लेकर आते है जब इस प्रोस्टिटूट रनिता के साथ होती है तब इसे लगता है कि ये मलीना ही है वो मलीना को ही imagine करता है अब थोड़े दिन गुजर जाते है इटली war में जीत चुकी है और वहाँ जशन मनाया जा रहा है मलीना prostitution करने लग गई है तो गाउ की सब औरते अब उस पर बहुत ही चिड़ी हुई है अब सब वाइफ डिसाइड करती है कि वो मलीना को सहर से बाहर निकाल देगी उसे बहुत मारते है मलीना भी वहाँ से निकल जाती है रने तो मलीना को जाते होई देखता है थोड़े दिनों बात मलीना का husband गाउ में आ जाता है ये मरा नहीं था इसका हाट टूट गया था और सबको लगा था ये मर चुका है ये गाउ में आता है पर इससे कोई बात नहीं कर रहा था जब अपने घर पर पहुचता है तो वाई इमिगरंट्स रह रहे होते है ये फिर आर्मी के ओफिस में आ जाता है यहाँ उसे बताया जाता है कि मलीना प्रोस्ट्रूट बन चुकी है इसे बहुत ही दुख होता है ये नीचे आकर अपने कुछ फ्रेंड से बात करता है मलीना के बारे में पुछता है ये सब कहते हैं कि किसी रेड लाइट एरिया में होगी ये इसकी insult करते है हस्बन और उनकी fight हो जाती है पर हस्बन ही गिर जाता है उसका हाट टुटा हुआ है तो ऊट नहीं सकता रने तो भी उसका पीछा करते ये सब देख रहा होता है तो उसे वो सहारा देता है रात में हस्बन अपने घर पर होता है तो रानेतों चूपके से जाकर उसे चिट्टी देखकर आता है आज हो भाग जाता है इस चिट्टी में लिखा होता है तुम्हें जो भी सब लोग कह रहे हैं ये सब कुछ गलत है सब बुरी चीज़े लोग मलीना के बारे में कहते हैं और मुझे बता है कि हमेशा तुम से ही प्यार करती थी उसने जो सब चीज़े की उसने सिर्फ अपना गुजारा करने के लिए की रानेतों को पता है कि मलीना कहा गई है तो उसकी लोगेशन हो बता देता है हजबड भी मलीना को लेने के लिए चला जाता है थोड़ी दिनों बाद मलीना और उसका हस्बन गाव में वापस आ जाते है सब लोग इन्हें देखने लग जाते है पर इन्हें कुछ फरक नहीं पड़ता नेज़ दिन मलीना सबजी लेने के लिए आती है यहां सब लोग बात करे होते हैं फिरसे वापस आना यह बहुत करेजियस था मलीना को कुछ लोग सिंपताईज करने लग जाते हैं उसने इतना सब कुछ जहला है तो उन्हें बुरा लगता है मलीना का हस्बन अब उसके साथ है उसे प्रोटेक्ट कर सकता है इसी वाज़े से उसे फिरसे अब सब लोग रिस्पेक्ट देने लग जाते हैं मलीना घर वापस जा रहे होती है तब उसकी सबजिया नीचे गिर जाती है रने तो उसके पास जाता है और यह सब उठाने में उसे मदद करता है जाते जाते उसे कहता है कि अब तुम्हारी लाइफ के लिए गूड लग मलीना भी स्माइल देती है और रने तो वहाँ से चला जाता है रने तो कहता है कि अब मैं वहाँ से भाग गया मेरे इनोसन से मेरे पुरानी लाइफ से मैं भागता ही चला गया उसके बाद मैं बहुत सारी लड़कियों के साथ रहा हूँ वो हमेशा मुझसे पुछती थी क्या तुम मुझे याद रखोगे पर हमेशा सिर्फ मैंने मलीना को ही याद रखा है यही ये मूवी एंड हो जाती है अगर हम इस मूवी में देखे तो मलीना का हस्बन चला गया तो सोसाइटी सब उसके खिलाफ हो गई उसके बीचे रूमर्स बना लग गई वो एक औरत है तो सिर्फ उसे अबजेक्टिफाई करने लग गई मलीना उनकी सेक्शुल डिजार्स कंपिट करने का सिर्फ एक जरिया था रने तो भी मलीना से अट्रेक्टेड था और फर्सली उसे अबजेक्टिफाई कर रहा था पर वो जब मलीना को दिन रात देखने लग गया तो उसे पता चला कि मलीना के लाइफ में चल क्या रहा है वो क्या कर रही है उसके साथ क्या हो रहा है उसके हालत कैसे है और ये उसे कैसे शेप करे है», ये सब वो देखने लग गया। उसे सोसाइटीबर घुसा आने लग गया। किसी की भी लाइफ में कया चल रहा है है ये कभी हम जान नहीं सकते। उसके बारे में रुमर करना कितना गलत है यह मुझे हमें बताती है मलीना को सब लोग जो समझते थे बाद में मलीना वही बन गए उसके बाद भी सब लोग ने उसे मार मार कर गाव से बाहर निकाल दिया वने तो समझ गया था, कि वो सच में अगर मलीना से प्यार करता है, तो मलीना को उससे जाने देना चाहिए, इसलिए मलीना का हस्बन वापस आया, तो मलीना के बारे में सब कुस सच उसने उससे बता दिया, अचका विडियो हम यही कतम करते है, अकर आप कोई वीडियो अच्छा लगा तो लिए इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा बहुत सारी इसे मुविज लेकर आता रहे तो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजेए और बेल नुटिविशन आइकन दबाने में मत भूले हम विर से मिलेंगे और एक नए मुविए के साथ तो के लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखें